प्यारे बच्चों, स्वागत है आप सभी का। हम लोग पढ़ रहे हैं इलेवेंथ क्लास की Physics की first unit, unit and measurement, और हम Dimensional Analysis की एप्लीकेशंस कर रहे हैं। दो एप्लीकेशन हमने पिछले वीडियोज में कर चुके हैं, आज एक और थर्ड इंपॉर्टेंट एप्लीकेशन हम करने वाले हैं और वो एप्लीकेशन ये है। थर्ड एप्लीकेशन है derivation of any physical relation. आप जानते हैं ना वेरियस क्वांटिटी के बीच में रिलेशन, जिसे हम क्या कहते हैं, फार्मूला। कोई भी फार्मूला हम डिराइव कर सकते हैं Dimensional Analysis की सहायता से, तो कैसे वो देख लीजिए। और फार्मूला ये देखिए, Dimensional Analysis की सहायता से फार्मूला डिराइव करना सीखेंगे कोई भी रिलेशन। देखिए, अगर हमें ये पता चल जाए कि ये फिजिकल क्वांटिटी किन किन फैक्टर्स पे डिपेंड करती है और वो फैक्टर्स कौन कौन से हैं हमें पता हो, तो हम उनके बीच में एक रिलेशनशिप सेटअप कर सकते हैं, एक फार्मूला बना सकते हैं Dimensional Analysis की सहायता से। ये किस पर आधारित है? It is based on principle of homogeneity, जो मैंने पिछले वीडियो में आपको बताया था, और उसको हम आज यूज करने वाले हैं। आप ये भी कह सकते हैं ऑन प्रिंसिपल ऑफ होमोजेनिटी। ये देखिए इसका कैसे यूज होगा वो आपको पता चल जाए। बहुत ही आसान, Physics को आपको मुश्किल नहीं, हमारा मोटिव ही यही है कि Physics इज इजी, और इसी को लेके चलते हैं, इंटरेस्ट, अ, अ, करेंगे और अच्छी तरीके से स्टडी करेंगे तो हमें बहुत कुछ अच्छी तरीके से समझ में आ जाता है। अगर हमें ये पता हो कि कोई फिजिकल क्वांटिटी किन किन फैक्टर्स पे डिपेंड करती है तो उनके बीच में रिलेशन हम सेटअप कर सकते हैं। यानी कि आप ये लिख सकते हैं कि if the factors on which a physical quantity, quantity depends are known, अगर वो हमें पता हो, then relation between them can be derived. Relation between them can be derived. एक एग्जाम्पल से पढ़ेंगे। सिंपल पेंडुलम में हम क्या पढ़ते थे, एक्सपेरिमेंट भी किया है आपने लोअर क्लासेस में कि ये अब देखिए ये बॉब है, अगर हम इसे एक साइड में ले जा करके इस बॉब को अगर हम छोड़ दें तो it starts to vibrate about its mean position, और एक वाइब्रेशन पूरा करने में जितना समय लेता है वो कहलाता है टाइम पीरियड। तो उस टाइम पीरियड का फार्मूला क्या होगा वो हम dimensional analysis की सहायता से डिराइव कर सकते हैं, उस फार्मूले को हम प्रूव कर सकते हैं इनकी सहायता से। तो चलिए सबसे पहले तो हम ये एक कोई हमारे पास टाई सिंपल पेंडुलम है जिसकी लेंथ एल है, और ये देखिए इस समय इसका जो वेट है वो नीचे की तरफ एक्ट कर रहा है, और ये एंगल मान लीजिए थीटा है, और भी कोई फैक्टर्स यहाँ हो सकते हैं। तो ये है, सबसे पहले तो आपको ये पता होना चाहिए कि इस सिंपल पेंडुलम का टाइम पीरियड क्या होता है, बस फिर तो हम उसका फार्मूला बना ही लेंगे, आप आसानी से बना सकते हैं। चलिए आप में से कोई बता सकता है कि टाइम पीरियड होता क्या है? मैंने पहले बता भी दिया था कि एक वाइब्रेशन को पूरा करने में इस बॉब को जितना टाइम लगता है that is called time period, यानी time period of simple pendulum is the time taken to complete one vibration. ये देखिए प्यारे बच्चों, इट इज डिनोटेड बाय, किससे लिखते हैं प्यारे बच्चों इसको? टाइम पीरियड को हम टी से लिखते हैं। ये तो हमें पता चल गया कि टाइम पीरियड होता क्या है। अब बस आपको एक लिस्ट बनानी होगी। देखिए जब हम न्यूमेरिकल्स करेंगे ना तब भी आपको या तो वो लिस्ट गिवन होगी या फिर आपको अपनी तरफ से उस लिस्ट को बनाना होगा कि वो पर्टिकुलर फैक्टर जो है, वो फिजिकल क्वांटिटी जो है वो किन किन फैक्टर्स पर डिपेंड करती है, बस आपको ये देखना है। तो चलिए आप बता दीजिए कि ये जो टाइम पीरियड है ये किन किन फैक्टर्स पर डिपेंड करता है, उसकी लिस्ट बना लीजिए। जरूरी नहीं कि आप सही बनाएं, गलत भी हो तो कोई बात नहीं, but you should write those all factors, सारे के सारे फैक्टर्स आप लिख लीजिए। लेट, आप बताइए मुझे टी डिपेंड्स ऑन, किन किन चीजों पर ये डिपेंड कर रहा है, डिपेंड्स ऑन, बताइए। सबसे पहले आप इसको देख करके बता देंगे सर एक तो ये लेंथ है, हो सकता है ये लेंथ को हम कम या ज़्यादा करने से टाइम पीरियड पर फर्क पड़ता हो, यानी कि ये उस पर डिपेंड कर रहा है, यानी कि एक फैक्टर हम लिख लेते हैं लेंथ, आपने कहा और हमने लिख लिया। और बताइए, मनी मन में सोचिए, एक आपको नजर आ रहा है सर इस मास का भी शायद कुछ फैक्टर होता होगा कि जब, अ, मास को कम या ज़्यादा करेंगे तो इसके टाइम पीरियड पर फर्क पड़ सकता है, यानी कि सेकंड फैक्टर हम यहाँ लिख रहे हैं मास।
एम। और प्यारे बच्चों ये देखिए एक और फैक्टर भी हम लोग देख लेते हैं जी, ये एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी जो है इसको भी लिख लेते हैं, एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी जिसको हम जी से लिखते हैं। और चौथी जो चीज है और बताइए, एक और नजर आ रही है ये एंगल, शायद इसको एंगल को भाई दूर करेंगे, ये एंगल ज़्यादा बनेगा तो टाइम पीरियड ज़्यादा होगा, ऐसा कुछ लग सकता है। मतलब जो जो आपके दिमाग में आ रहे हैं उनकी एक लिस्ट बना लीजिए। और ये मैं कह रहा था एंगल, जो एंगल दिखाई दे रहा है थीटा, ये ये हमने लिख तो दिए हैं इन सभी फैक्टर्स को, कोई और भी आपको नजर आ रहा है तो वो भी लिस्ट अब बना लीजिए। लेकिन अब हमें ये नहीं पता कि ये लेंथ जो है ये कितनी बार आ रहा है, ये नीचे आ रहा है कि ऊपर आएगा, समझ रहे हैं ना। क्या इसकी पावर होगी, मतलब इसका डायमेंशन क्या है वो भी नहीं पता। हम अपनी तरफ से मान लेते हैं कि इसका डायमेंशन मान लो ए है, इसका बी है, इसका सी है, इसका डी है, ये ऐसे मान लीजिए। तो इस तरीके से अब हम इसको रफली लिख सकते हैं। जैसे मान लेते हैं कि T is directly proportional to L की पावर ए, इसकी पावर ए, यानी कि इसका जो डायमेंशन है, ए। मैं ये एक कर रहा हूं, ऐसे अनेकों क्वेश्चंस आप खुद कर पाएंगे। कुछ नहीं हमें करना है, पहले ये देखना होगा कि वो पर्टिकुलर फिजिकल क्वांटिटी किन किन फैक्टर्स पे डिपेंड करती है। वो एक लिस्ट बना ली और उसके बाद dimension A B C D आप अपनी तरफ से बना लीजिए। समझ रहे हैं, रटना नहीं है बिल्कुल भी। देखिए दूसरी बात देखिए, हमारे पास ये फैक्टर मास है। अगर गलती से आपने गलत चीज का चुनाव कर लिया और वो उस पर डिपेंड नहीं करती तो ये इसको बाहर भी कर देगा, इसलिए हमें घबराने की वहां जरूरत नहीं है। अब देखिए, it is directly proportional to acceleration due to gravity, इसकी पावर सी कह देते हैं, directly proportional to theta, theta की पावर डी कह देते हैं, कर लिया हमने। कोई और होते उनको भी ई एफ जी एच ऐसे कर लेते हैं। ये जितने भी रिलेशंस आपको यहाँ दिखाई दे रहे हैं आप इनको क्या कर लो, एक में लिख लो, यानी इनको ज्वाइन कर लीजिए। On joining these all laws, देखिए न्यूमेरिकल से भी ऐसे ही होंगे, बार बार मैं बता रहा हूं, बस एक बार अगर आप समझ गए, तरीका समझ गए, तो बाकी के क्वेश्चंस आपके लिए बहुत ईजी हो जाएंगे। हम आने वाले लेक्चर में जो है सारे न्यूमेरिकल क्वेश्चन चाहे एनसीईआरटी के हों, आपके कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स के हैं, और इससे आपको आपकी आईआईटी और नीट एग्जाम्स की तैयारी करने के लिए बेसिक कंसेप्ट क्लियर हो जाएंगे, तो बहुत अच्छा आपको लगेगा। तो चलिए देख लेते हैं। On joining, on joining above laws, इनको आप ज्वाइन कर दीजिए बेटे। T is directly proportional to, इन सबको एक जगह लिख रहे हैं, L की पावर A, M की पावर B, जी की पावर सी, थीटा की पावर डी, ऐसे लिए। देखिए बना दिया ना फार्मूला। अब आप आएगा कि ये देखिए साइन है, तो अब हमें यहाँ एक कांस्टेंट लगाना पड़ेगा, प्रोपोर्शनलिटी कांस्टेंट। और एक और बात बताऊं मैं कि प्रोपोर्शनलिटी कांस्टेंट के बारे में डायमेंशनल फार्मूला या dimensional analysis से हमें कुछ पता नहीं चलता। इसको हम उसकी लिमिटेशन में, उसकी कमियों में काउंट करेंगे। इसके जस्ट बाद जो नेक्स्ट आर्टिकल होगा, नेक्स्ट वीडियो जो होगा हमारा, उसमें हम लिमिटेशंस ऑफ dimensional analysis करेंगे। वहाँ हम कहेंगे कि ये जो प्रोपोर्शनलिटी कांस्टेंट है ना, उसके बारे में dimensional analysis हमें कुछ नहीं बताता। चलो इसको अलग से लिख लेना, उसको बाद में वहाँ काउंट करेंगे, या हम किसी और मेथड से प्रोपोर्शनलिटी कांस्टेंट लिखते हैं, एल की पावर ए, एम की पावर बी, जी की पावर सी, थीटा की पावर डी, और ये बन गया हमारे पास फार्मूला। आप कहेंगे सर ये कहाँ से बन गया, यहाँ ए बी सी डी क्या, ये तो हमें पता ही नहीं है। बिल्कुल सही समझ रहे हैं, यहाँ अभी हमारा काम पूरा हुआ नहीं है, लेकिन अब हमारा जो प्रिंसिपल था, प्रिंसिपल ऑफ होमोजिनिटी, उसका हम प्रयोग करेंगे और फिर हमारा काम आसान हो। उससे हम क्या करेंगे, ए बी सी डी की इनकी वैल्यूज हमें पता चल जाएंगी, क्योंकि हमें पता है प्रिंसिपल ऑफ होमोजिनिटी हमें ये कहता है कि किसी भी रिलेशन में सभी टर्म्स का डायमेंशनल फार्मूला सेम होता है। इसी चीज़ का हम यहाँ यूज करेंगे। यहाँ दो ही टर्म हैं, इधर ये टाइम पीरियड है और इधर ये सब, तो दोनों तरफ का जो डायमेंशनल फार्मूला सेम होगा। बस इसी चीज़ का हम यहाँ यूज करेंगे। तो चलिए लिख दीजिए प्रत्येक फिजिकल क्वांटिटी का डायमेंशनल फार्मूला दोनों तरफ। देखिए कितना आसान है। Physics को जो लोग मुश्किल समझते हैं, मुझे नहीं लगता कि वो ऐसा क्यों करते हैं। सबसे इजी, सबसे इंटरेस्टिंग सब्जेक्ट हमारा Physics ही होता है। चलिए टी, देखिए यहाँ पर आप बताइए मास नहीं है ना, तो एम की पावर जीरो कर, तो एल की पावर भी हमने जीरो कर दिए। टी क्या है, टी की पावर वन कर दिए। ये देखिए ऐसे हमने लिख दिया। टू पाई का तो कोई डायमेंशन फार्मूला होता ही नहीं है, लेकिन इसका होता है एल वन। एल वन की पावर ए है, खाली ए तो हम ए ही कह देते हैं। ये लीजिए ए, एम, एम की पावर बी, चलिए ये भी हमने लिख दी है, इनको अलग अलग लिख दीजिए। ये हमने इस लेंथ के मास के स्थान पर हमने ये लिख दिया है। अब आगे एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी है, और ये देखिए प्यारे बच्चों, जो एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी यानी कोई एक्सेलरेशन है, उसका मैंने आपको बताया था डायमेंशन फार्मूला क्या होता है, M zero L one T minus two, ये होता है। और इसकी पावर है सी और फिर थीटा, थीटा तो एंगल है और ये एक डायमेंशनलेस फिजिकल क्वांटिटी है, इसलिए एम जीरो, एल जीरो और टी जीरो, और यहाँ पर हमने कर देते हैं डी। इसको थोड़ा और सिंप्लीफाई प्यारे बच्चों कर लीजिए। देखिए इसको तो हम एल की पावर ए ही रखते हैं, यहाँ हम एम की पावर बी लिख देते हैं, यहाँ हम एल की पावर सी और ये देखो एल की पावर सी और टी की पावर जो है माइनस टू सी, ये हो गया। और यहाँ पर तो कुछ है ही नहीं, तो इनको सबको एक जगह लिख दो। देखो एम की पावर क्या है, बी हमने लिख दिया। एल की पावर देखिए क्या है, एक तो ए है और एक सी है, तो प्लस सी कर दिया हमने, ये देखिए। और टी की पावर कितनी है, माइनस टू सी, क्योंकि और तो कोई है ही नहीं, तो इधर का डायमेंशन फार्मूला तो ये है, और जो लेफ्ट हैंड साइड में टाइम पीरियड था उसका डायमेंशन फार्मूला आपको पता ही है, ये कितना है, M zero L zero T one. और प्रिंसिपल ऑफ होमोजेनिटी के मुताबिक दोनों तरफ का जो डायमेंशन फार्मूला है वो सेम होता है, तो ही ये रिलेशन सही है। और जाहिर है सही तो है ही, क्यों हम इसको ड्राइव करने जा रहे हैं, तो कोई बात नहीं। अगर ये दोनों तरफ का डायमेंशन फार्मूला सेम है तो फिर ये चीज़ भी सेम होंगी, और अगर ये सेम है तो इनकी जो पावर्स है, जो डायमेंशंस हैं, दोनों तरफ का सेम है, तो पावर्स को हम इक्वेट कर सकते हैं। On equating the powers of M L and T on O both sides, लिख लीजिए ऑन इक्वेटिंग पावर्स, पावर्स कह दीजिए या डायमेंशन कह दीजिए, powers of M L and T on both sides, on both sides. देखिए कैसे करेंगे। यहां से जब हम देखते हैं तो b की वैल्यू कितनी आ गई, जीरो आ गई। चलिए हमने एक काम आसान हो गया, b की वैल्यू हमें पहले ही पता चल गई, b इक्वल टू जीरो। यहां से देखिए a plus C, a plus C L की पावर है और इधर एल की पावर जीरो है, इसको हमने जीरो कर दिया है। इधर देखिए टी, यहां पर माइनस टू सी है और ये माइनस टू सी जो है ये किसके बराबर है, ये वन के बराबर है। तो यहां से हमारे पास सी की वैल्यू आ जाएगी माइनस वन बाई टू, ये देख लीजिए। और सी की वैल्यू भी हमारे पास आ गई है, ये देखिए। अब ए बी की वैल्यू हमें पता चल गई, सी की वैल्यू पता चल गई, और ए प्लस सी जो है तो ये होती है माइनस सी की वैल्यू, और सी की वैल्यू तो हम पहले ही निकाल चुके हैं कितनी है, माइनस हाफ। तो ए कितना आ जाएगा, प्लस हाफ आ गया, ये देखिए। ठीक है प्यारे बच्चों। और डी का बेचारा तो आया ही नहीं कहीं पर, क्योंकि वो तो यहाँ जीरो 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 हो गया था, तो जाहिर है डी की वैल्यू भी हमारे पास आ ही गई है, जीरो है। अब हमें ए बी सी और डी इन सभी की वैल्यूज पता चल गई है। अब तो हमें कुछ करना ही नहीं। क्या करेंगे, हमने जो फार्मूला ड्राइव किया था यहाँ पर इसकी वैल्यू रख दीजिए, यानी put the value of A B C D in equation one, यहाँ से उठा करके इक्वेशन वन में रख दीजिए। आप नोट्स के लिए अपना स्क्रीनशॉट बीच-बीच में लेते रहें, नोट्स बनाइए, समझिए और कुछ आपको समझ में नहीं आ रहा है तो कमेंट्स कीजिए, और अगर समझ में आ रहा है तो फिर शेयर कीजिए। सब्सक्राइब तो आपने कर ही लिया होगा, नहीं तो कर लीजिए, ये आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण रहने वाला है। ये सब चीज़ें हमें अपने क्लास के साथ साथ कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स के लिए बहुत ज़रूरी। देखिए वन बिकम्स, प्यारे बच्चों देखिए इक्वेशन में टी क्या है, टी इज इक्वल टू कुछ नहीं है, हम यहाँ लिख रहे हैं T is equal to two pi, लिख दिया टू पाई, भाई कोई प्रॉब्लम ही नहीं है ना। और एल की पावर क्या है, ए, ए कहाँ है, हाँ ये रही ए की पावर, एल की पावर कितनी है, हाफ है, ये देखिए प्लस हाफ है, हमने लिख दी। एम की पावर बी, और बी तो यहाँ जीरो होगी, जीरो होगी तो इसकी तो कहानी खत्म। और जी, ये देखिए जी की वैल्यू, जी कितना है, जी की पावर तो सी है और सी की वैल्यू तो है minus one, minus half sorry, ये लिख दिया हमने। और डी, डी तो बेचारा पहले ही जीरो है, यानी कि सीधी सी बात है इस एंगल पर हमारे ये टाइम पीरियड है वो डिपेंड नहीं कर रहा, चाहे आप इसको ज़्यादा कर दीजिए, ज़्यादा करोगे तो तेज जाएगा, लेकिन समय उतना ही लेता है। Time period does not depends on the angle. चलिए ये बात हो गई। तो यहाँ से इसको थोड़ा सा सा लगे, टू पाई एल की पावर एक बटा दो ऊपर है और ये जी जो है क्योंकि यहाँ पर माइनस है तो ये नीचे जाके प्लस हो जाएगा। और इस तरीके से प्यारे बच्चों हमारे पास T is equal to L by G, और ये देखिए हाफ पावर तो रूट होती है ना, और ये बन गया हमारे पास कितना एक बहुत ही बढ़िया formula, time period of the simple pendulum. हमने Dimensional Analysis की सहायता से ये फार्मूला डिराइव कर लिया है। और प्यारे बच्चों यही नहीं, ऐसे अनेकों फार्मूले हम Dimensional Analysis की सहायता से डिराइव कर सकते हैं। और जब हम न्यूमेरिकल्स करेंगे, जब हम क्वेश्चंस करेंगे तब और करेंगे। अभी एक बार क्या है कि हम अपना सारे आर्टिकल्स जो है, जो पूरा यूनिट है एक बार कंप्लीट कर लेते हैं और उसके बाद फिर हम क्वेश्चंस करेंगे। देखिए कितना धीरे-धीरे हम Physics में परफेक्ट होते चले जाएंगे, हमारी स्कोरिंग भी ऊपर की तरफ बढ़ेगी, हमारा कॉन्फिडेंस लेवल जो है Physics में वो भी बढ़ेगा। Dimensional Analysis पिछले दो तीन वीडियोस में पढ़ा है, दो लाइक हमारे चैनल्स हैं, आपको पता ही है, दोनों चैनल्स को आप सब्सक्राइब करके रखिए। नेक्स्ट बात जो हम करेंगे ना, अभी तो हम फायदे की बात कर रहे हैं, यूज कर रहे हैं advantages of the dimensional analysis, कि इससे हम किसी रिलेशन को, अ, करेक्टनेस को चेक कर सकते हैं, इससे हम किसी रिलेशन का जो कन्वर्जन है एक सिस्टम ऑफ यूनिट से दूसरी सिस्टम ऑफ यूनिट वो कर सकते हैं, फार्मूले बना सकते हैं, ये कर सकते हैं, वो कर सकते हैं, बहुत बड़ाई कर ली। अब नेक्स्ट जो हमारा वीडियो होगा उसमें हम इसकी कमियों की बात करेंगे, लिमिटेशंस की बात करेंगे, डिसएडवांटेजेस की बात करेंगे Dimensional Analysis की। तो चलिए आप सभी बच्चों को बहुत बहुत धन्यवाद। नेक्स्ट वीडियो के लिए तैयार रहिए जिसमें हम लिमिटेशंस ऑफ Dimensional Analysis करेंगे।